आप सबका हमारे चैनल Gyan-The Treasure में स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि शुक्रवार का जो व्रत है वो क्यों किया जाता है, इसकी व्रत विधि क्या है, कब तक करना चाहिए, कितने शुक्रवार करना चाहिए, मंत्र क्या होते हैं। देखिए, शुक्र का जो व्रत है जिस जब आप करेंगे तो कुछ नियम हैं जो आपको फॉलो करने हैं। वैसे तो आप कोई भी व्रत करें तो प्रातः जब आप उठेंगे तो स्नान करके सूर्य को अर्घ देना चाहिए। व्रत के दिन विचार जो हैं आपके वो बड़े ही अच्छे होने चाहिए। कभी किसी के बारे में निंदनीय बात या किसी का बुरा नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि जो हम सोचते हैं तो एक उसकी जो छाप है वो हमारे मस्तिष्क पर पड़ जाती है। इसलिए व्रत में मन की पवित्रता और शुद्धता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। व्रत के दिन एक ही समय भोजन करना चाहिए और व्रत के दिन जो आप खाएं उसका दान करना चाहिए। और ऐसे नहीं कि व्रत आप किए जा रहे हैं तो सालों साल किए जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। व्रत एक निश्चित अवधि तक अवश्य करना चाहिए और जब व्रत की समाप्ति हो तो ब्राह्मणों को भोजन कराकर ग्रह की जो प्रिय वस्तु है आप उसका दान दीजिए। शुक्र भगवान का आह्वान किया जाता है व्रत वाले दिन। श्वेत फूल और अक्षत देवता को अर्पण किया जाता है। शुक्र ग्रह का प्रमुख रत्न हीरा है। अगर हर आदमी हीरा नहीं पहन सकता तो ओपल भी पहन सकते हैं। देखिए, मैंने भी ओपल पहना हुआ है और शुक्रमणि भी आप धारण कर सकते हैं। शुक्रमणि उल्टा ज्यादा इफेक्टिव होता है, हीरा से भी ज्यादा इफेक्टिव शुक्रमणि होगा। और ओपल के बारे में यह भी कहा जाता है कि यह भी डायमंड से ज्यादा इफेक्टिव होता है। अब इसे मजबूत बनाने के लिए चांदी, चावल, दुग्ध और इत्र का दान करना चाहिए। इसकी शुभता बढ़ाने के लिए आपको 16,000 बार मंत्र जाप किया जाता है। शुक्र का जो मंत्र होता है 16,000 बार किया जाता है। मंत्र होगा ओम द्राम द्रीम द्राम सह शुक्राय नमः। मंत्र जो हम वापस एक बार बोलेंगे आपको। ये जो व्रत है ये सुख, सौभाग्य और ऐश्वर्य देने वाली होती है। यही व्रत का फल है। इस व्रत को करने से सुख, सौभाग्य और ऐश्वर्य की वृद्धि होती है। अविवाहितों का विवाह कराकर स्त्री सुख मिलता है।
जब आप शुरू शुरू करेंगे तो ऐसा नहीं कि कभी भी शुक्र शुरू कर दिए, कृष्ण पक्ष में शुरू कर दिए, नहीं। यह व्रत आप किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष के प्रथम शुक्रवार से आरंभ करना चाहिए। और शुक्रवार के दिन श्वेत वस्त्र धारण करके ओम द्राम द्रिम द्राम सह शुक्राय नमः। अब सोलह हजार मंत्र यदि आप नहीं कर सकते हैं तो व्रत वाले दिन कम से कम पांच माला या फिर ग्यारह माला या फिर इक्कीस माला आप कीजिए। आप स्फटिक की माला पे यदि करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर आप रुद्राक्ष की माला का इस्तेमाल कर सकते हैं। भोजन में आप चावल, चीनी, दूध, दही और घी से बनी वस्तुएं, खीर इत्यादि का भोजन कर सकते हैं। नमक नहीं खाना है। और जो व्रत भी है उसकी अपनी एक लिमिटेशन है। आप इक्कीस शुक्रवार कीजिए या फिर इकतीस शुक्रवार कीजिए। और जब व्रत का अंतिम शुक्रवार हो तो शुक्र मंत्र से हवन करवाकर भोजन करवाइए ब्राह्मणों को और शुक्र ग्रह से संबंधित वस्तुओं का दान कीजिए। आप शंख भी दान कर सकते हैं। शंख या इत्र जब आप दान करते हैं तो आपका शुक्र जो है बहुत स्ट्रांग होता है। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पे स्वागत है। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।